दोस्तों आज हम बताने वाले है पाटली पुत्रा इन्वर्सीटी पटना अती अवस्य सूचना एक न्यू नोटिस जारी हुआ है फ्रेंट इसमें साप साप बताया गया है कि सेकेंड मेरेट अस्पोर्ट राउंड इउजी रेगुलर चोविस से अठाई सेशन बाले स्टुडेंट पाटिकूलर वैसे छात्र जिनका नमंकन पुर्व के आवेदन पत्र में किसी तुरूती के कारण नहीं हो सका है अथवा नमंकन छूट गया है रद हो गया अथवा नमंकन है तु ऑनलाइन रजिस्टेशन करवाने से चुक गया है वैसे छात्र अपने आवेदन में तुरूती सुधार करते हुए छूटे छात्र को नए आवेदन करते हुए असपोर्ट राउंड के लिए ओफर लेटर डाउनलोड करेंगे महा विद्याले में जामा करके जहां सीटों की रिखतियां और फर लेटर महा विद्यालों में जामा करने की अंकिंती थी तो फ्रेंड इसमें जो फर्ष्ट अस्पोर्ट मेरेट लिस्ट आया था उसमें काफी सारा स्टुडेंट को सब्जेक्ट जैसे कि हिस्ट्री ओनर्स जुगराफी ओनर्स तो नहीं मिला था क्योंकि सीट नहीं था तो सेकेंड रौंड में अपना ओनर्स चेंज करके ओफर लेटर डाउनलोड करके कॉलेज में जाकर दो आठ से लेकर पांच आठ दो हजार चौबिस तक आप जमा कर सकते हैं फ्रेंड और इसमें अगला देखिए थोड़ा सा और बता देते हैं इसमें इसमें लिखा गया है कि महा बिद्याले के मेगा सूची के दवरान अवस्थक धियान रखें कि पहले दिद्यांग अस्पोर्ट अस्पोर्ट कलकू में 6-8-2024 को बड एक्स आर्मी कोटा छात्रों को पर थमिकता देते हुए आरच्छा नियमों का पालन करते हुए मेगा सूची जारी करेगा तो अर्मी कोटा वाला NCC बगेरा जो लिया हुआ है उसका भी अडवीशन के बारे में बताया गया फ्रेंड तो जो भी स्टुडेंट सत्र 24-28 नमंकन के लिए अभी तक बैठे हुए हैं किसी त्रूटी के बज़े से उसका नमंकन नहीं हुआ है तो कॉलेज में अपना लोगिन आईडी पासबर्ट डाल कर यूजर आईडी पासबर्ट डाल कर ओफर लेटर डाउनलोड कर ले फ्रेंड और उसके बाद उसको ओफलाइन भरकर कॉलेज में जाकर जामा कर सकते हैं और जो भी ओनर्स पेपर जिसको कॉलेज में सीट रहेगा वह ओनर्स पेपर आपको मिल जाएगा प्रेंड तो चलिए यह निव अपडेट था पाटली पुत्रा इनवर्सिटी का तो आज के लिए एतना ही फ्रेंड अगर हमारे वीडियो पर संद आए तो चैनल को सुस्क् आपको रदैने